दिव्यांका नमस्खार दिव्यांका क्या पड़ती हो यह सर मैं कॉमर्स की चात्रा हूँ और पुषकर की रहने वाली हो जी सर तो पुषकर की कोई पवित्र चीज का मुझे बढ़न करोगी जो पुषकर की विश्ष्था पुषकर में एक मातर ब्रह्मावंदिर है हा और जो बताईए दिव्यांका क्या सवाल था आपके मन में सर मेरे कुछ मित्र ऐसे हैं जिनकी मेमोरी एवरेज है वे किसी भी विशे को कितना भी पढ़ ले वे परिक्षा में उसे याद नहीं रख पाते हैं तर वे ऐसा क्या करें कि वे उस विशे को याद रख सकें अच्छा तुम आपको मेमरी की जड़ी बुट्टी चाहिए जी बरूद देखिए दिव्यांका आप सबसे पहले अपनी डिक्ष्णरी से इस शब्द को डिलीट कर दीचिए आप सोचिये नहीं कि आपके पास याद करने की शक्ती नहीं है अगर आप खुद से जुड़ी कुछ गटनाओ को देखे तो आपको पता चलेगा कि वास्तों में आपको बहुत सारी चीजे याद रहती है जैसे आपकी मधर टंग क्या मधर टंग आपने किसी को बहुत ग्रामर के साथ पढ़ाया था क्या शिखाया था क्या नहीं ज़र आपको याद आप में कहीं जी नहीं हाँ यह सब सून करके सीखी तो यही वो चीजे हैं जरा सोचिए कि आपको जो पसंद है क्या इन चीजों को याद रखने करिये आपने कभी कोशिश की थी वो बातें जिनसे आप पूरी तरह जुड़ गये हैं मगन हो गये हैं वो बातें जो आपका हिस्सा बन गई हैं आपके विचार प्रभा का हिस्सा बन गई हैं उन्हें आप कभी नहीं भूलते हैं दूसरे शब्दों में कहूं, तो यह मेमराइज नहीं है, एक्चुली यह इंटरनलाइज है, और इंटरनलाइज करना यही इसका एक अच्छा रास्ता है, और इसलिए आपको याद करने पर जोड देने के बजाएं, आपको उसे जीने की कोशिश करनी चाहिए। सहता, सरल्ता, समगरताटे साथ, आपके पास भी वही सारी शक्तियां हैं, जो किसी बहुत टेलेंटेड व्यक्ति के पास होती है, सोचिए, अपने भाई या बहन के साथ, अगर आपका जगड़ा हुआ हो, तो वो आपको एक दम याद रहता है, आप उसे भूलते नहीं हैं, कि आपको यह भी आद रहता होगा, कि उस समय आपने, आपके भाई बेनने कौनचे कपड़े पहने थे, आप खड़े खड़े लड़ रहे थे, कि दोड़ते हुए लड़ रहे थे, सब याद होगा, एक-एक वाक्य याद होगा, यानि इसका एक मतलब यह है, कि आप उसमें पूरी तरह जी रहे थे, साफ है कि चीजें याद रहे, प्राफरली रिकॉल कर सके, उसके लिए आप जिस खड़े में है, उस खड़े में ही रहना, और उसमें पूरी तरह से इन्वाल रहना बहुत जरूरी है, यानि हम पढ़ाई कर रहे हैं, किताब हाथ में हैं, और मन है, खेल के मादान में, सहलियों के साथ, दोस्तों के साथ, फिर तो मामला गरबर हो जाता है, आगे चाकर आप में से कोई विद्ध्यार थी, अगर साइकोलोजी पढ़े का, उसमें मेमरी बाइशोशेशन का विश्तार से समझाए जाएगा, आप याद कीजिए, कि स्कूलों में सुबह एसेंबली में राष्ट्रगान होता है, अब जन गन मन हर कोई गाता है, लेकिन क्या कभी आपने जन गन मन गाते समय, आपने उस राष्ट्रगान के साथ देश में ट्राविल किया क्या, आप उस उसके साथ जो शब्दाते हैं, उन सब्दों के साथ अपने आपको विजुलाइज कर पाये, पंजाब को, गुजरात को, महाराष्ट को, बंगाल को, मनीमन, राष्ट्रगान गाते समय, ट्राविल किया क्या, आपको हिदम से हाथ होना सुरू हो जाएगे, मनी विजुलाइ साथ होते चले जाएगे, यानि इन्वार, इंटरनलाइज, एसोसियेट और विजुलाइज, मैमरी को साथ करने के लिए इस फर्मिले पर आप चल सकते हैं, मैं आपको एक और उधान देता हूँ, आपके पास नोटबुक्स होती हैं, अलग-अलग विशों की किताबे होती ह आप जब भी घर से निकलें, यह ताय करके निकलें, कि बैग में इतने नंबर पर इस विशे की नोटबुक होगी, और इतने नंबर पर इस विशे की किताब होगी, चोथी नंबर पर हो सकती हैं, तीसरी पर होते हैं, और आपने अगर तीन नंबर पर हिस्ट्री की किताब पाँच नंबर पर गुगोल की किताब अखिए तो जब भी आप हिष्ट्री की किताब निकालने जाएं तो बिलकुल आख बंद करके तिन नंबर की किताब निकालते हैं आपको देखिएगा आपका कॉंफरेंस लेवल कितना बढ़ जाएगा चारिये मुझे अच्छा लगा आपसे बात करने का मोका मिला और मैं राजस्थान के लोगों को भी और पुष्कर की पवीत्र धर्ती को भी आज यहां से नमन करता हूं बहुत बहुत धन्यवाद